हाल ही में आपने गुरुग्राम में सोहना के सरकारी स्कूलों की जो छात्राएं थी उनके साथ मनचलों की बदसलूकी के मामले तो सुने ही होंगे। हालांकि इस मामले में संज्ञान लेते हुए गुरुग्राम पुलिस काफी एक्टिव दिखाई दी और उन्होंने अपने सिपाहियों को स्कूल के बाहर छात्राओं की रक्षा के लिए तैनात कर दिया। मनचलों को लेकर गुरुग्राम पुलिस काफी एक्टिव नजर आ रही है, जिसके चलते आज फिर गुरुग्राम पुलिस ने तीन मनचलों को काबू किया है। इनमें से दो मनचले जो हैं वो सोहना के बस स्टैंड से काबू किए गए हैं, वहीं एक मनचला जो है वो मानेसर से काबू किया गया है, जो कि दुर्गा शक्ति की टीम ने किया है। इन तीनों मनचलों का नाम है कंचन, गौरव और अरसलान। अरसलान मानेसर से काबू किया गया है और कंचन और गौरव सोहना से काबू किए गए हैं। हालांकि पुलिस ने इन तीनों को पहले थाने में बिठाया और उसके बाद मनचलों के परिवारजनों को बुलाकर और परिजनों की उपस्थिति में ही उनसे लिखित में माफीनामा लिखवाया गया और भविष्य में इस प्रकार की कोई गतिविधि ना हो इसके लिए चेतावनी देकर परिजनों के हवाले कर दिया। आपको बता दें कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए और मनचलों को रंगे हाथ पकड़ने के लिए महिला पुलिसकर्मियों को चिन्हित स्थानों पर सिविल कपड़ों में तैनात किया गया है और उन सिविल कपड़ों में तैनात महिला पुलिसकर्मी मनचलों की गलत गतिविधियों पर अपनी नजर बनाए हुए हैं।